कुशन पूछा गया पी पॉइंट पे पहुचने पे उस इंस्टेंट पे पावर डेलिवर्ट बताना है no doubt कि किसी विलास्टी से वहाँ पहुचेगा और पावर इंस्टेंटेंटेंट की वैल्यू F V कॉस थीटा होता है क्या इस इंस्टेंट पे फोर्स की वैल्यू mg होगी जो की नीचे की तरफ है विलास्टी हम पता कर लें और फोर्स और विलास्टी के बीच में जो एंगिल है that is 180 तो पावर का अंसर आ जाएगा मुद्दा है V कैसे आएगा तो इस पूरे टॉपिक में इतनी देर से हम लोग V निकालना ही सीख रहे है V लाने के लिए क्या इस A पॉइंट और P पॉइंट के लिए वर्क इनर्जी लगाना चाहिए W all equal to delta के यहां से P तक आने में केवल gravity work done कर रही है तो क्या हम कह सकते हैं A से P के बीच में जो height difference है वो h minus r है तो work done by gravity होगा mg h minus r positive work done होगा gravity का force नीचे shifting भी नीचे हो रही equal to half m v square minus u square कै यहां से हमें v के value पता चल गई और एक बार v पता चल गया तो power की instantaneous value आ जाएगी mg under root 2g h minus r find the compression in the spring so that it may complete circular motion circular track आगे भी होगा यह spring पहले से compressed है हमाल लेते हैं कि वो x से compressed है हमें find out करना है कितना compression हो कि यह circular motion complete कर ले जाए हमें पता है ऐसे किसी track में top peak velocity maintain रखना जरूरी है और वो velocity हम लोग normal action just zero होने के लिए under root rg लाते हैं यानि इतनी velocity के साथ top पे एक बार पहुचा दिया जाए तो आगे का track तो वो cover करी लेगा main खत्रा सबसे ज़्यादा खत्रा top पे होता है और वहां इतनी velocity के साथ पहुचा दिया जाए तो circular motion complete हो जाएगा तो क्या आप एक initial और final position के लिए हम लोग work energy लगा सकते हैं block को छोड़ी dimension का consider करना है तो एक level से लेके ground level से top पे जाने पे कितना distance cover हुआ है 2R work done by all equal to delta के लगा सकते हैं minus mg into 2R ये gravity का work done है क्या spring ने भी work done किया होगा अगर वो x से compressed है तो half k x square का spring ने work done किया होगा इस process में equal to half m final velocity under root gr r capital दिया है initial velocity 0 है इसको solve करके हम लोग x cancel आ सकते हैं